नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कोरोना वायरस से जुड़े हुए 10 फैक्ट्स के बारे में। इनमें से कई सारे फैक्ट्स हैं जिनको आप ऑलरेडी जानते भी होंगे और कुछ फैक्ट्स ऐसे होंगे जिसके बारे में आप शायद न जानते हों। तो बिना देर किए चलिए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहला जो फैक्ट है जो कि बहुत ही कॉमन है, अगर किसी को कोरोना हो जाए तो उसको स्मेल और जो टेस्ट होता है, टेस्ट जो होता है वो स्वाद जो होता है वो चला जाता है। ये सबसे कॉमन symptom होते हैं किसी भी कोरोना वायरस के जो से अगर कोई पीड़ित है तो उसमें ये स्मेल और टेस्ट दोनों ही चले जाते हैं। इसका एक टर्म दिया गया है anosmia, anosmia यानी कि लॉस ऑफ स्मेल। दोस्तों, दूसरा फैक्ट ये है कि ये जो वायरस है ये इंसानों पर ही अटैक करता है, जानवरों पर इसका असर नहीं पड़ता है। यानी कि इंसान का जो इम्यून सिस्टम है, इंसान का जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है, उस रेस्पिरेटरी सिस्टम पर सबसे पहले ये अटैक करता है और इंसान को ही इससे सबसे ज़्यादा खतरा है क्योंकि जानवरों में ये नहीं होता है। दोस्तों, तीसरा फैक्ट है कि कोरोना वायरस जो है वो बच्चों में सबसे ज़्यादा इम्पैक्ट डालता है। बच्चों को ये अगर हो जाए तो ये ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। हालांकि बच्चों के अलावा बुज़ुर्गों को भी ये नुकसान पहुंचाता है, लेकिन ये जो पहली लहर जब आई थी दुनिया में तो उस वाले की बात है, सेकेंड लहर जो है वो सभी को इम्पैक्ट डाल रहा है। इसलिए अभी कोरोना वायरस के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी लोगों के पास में है, तो इस डे बाय डे इसमें जैसे जैसे रिसर्च आते जा रहे हैं इसके बारे में छोटी-छोटी जानकारियाँ जो है वो या इन्फॉर्मेशन जो है लगातार इंक्रीज़ होते जा रहे हैं। दोस्तों, चौथा फैक्ट ये है कि कोरोना वायरस जो है वो किसी भी सरफेस पर काफ़ी लंबे समय तक, 2 से 3 दिनों तक जो है वो ज़िंदा रहता है। यानी कि जैसे आप छींकते हैं और छींकने के बाद में आपके हाथ में जो ड्रॉपलेट्स आते हैं और उसी से आपने मान लीजिए माउस टच किया, आपने, आपने पेन टच किया या डोर, डोर का जो नोब है वो टच किया या किसी भी चीज़ को टच किया, तो उस सरफेस पर 2 से 3 दिन तक एक्टिवली वो वायरस जो है वो ज़िंदा रहता है और उसके संपर्क में आने वाले जितने भी लोग हैं उस पर उस वायरस का असर पड़ता है। दोस्तों, पांचवा फैक्ट ये है कि ऐसे लोग जिनमें वायरस तो है लेकिन symptom नहीं है, ऐसे लोग भी वायरस को स्प्रेड कर सकते हैं। कई बार लोग सवाल पूछते हैं कि भाई मेरे में तो कोई symptom दिख नहीं रहा है, लेकिन अगर आप में symptom नहीं दिख रहा है और आप में वायरस है तो आप भी उस वायरस को फैला सकते हैं। यानी कि ये जो कोरोना की जो बीमारी है ऐसे लोग भी फैला सकते हैं जिनमें symptom ना हो लेकिन अंदर में उनमें कोरोना वायरस ऑलरेडी है। दोस्तों, सिक्स्थ जो फैक्ट है उस फैक्ट में मैं आपको बता दूं, दुनिया में अलग-अलग ब्लड ग्रुप के कैटेगरी के लोग पाए जाते हैं। इनमें जो ए, ए कैटेगरी वाले लोग हैं, ए कैटेगरी वाले लोगों को coronavirus होने के चांसेस जो है वो सबसे ज़्यादा है, यानी कि thirty percent in comparison to other blood group ज़्यादा चांसेस है कि उनको coronavirus होगा। हालांकि ये शुरुआती रिसर्च है, कोइंसिडेंटली मेरा भी ए पॉजिटिव है, हालांकि मैं बचा ही हुआ हूँ अभी टेक्निकली देखा जाए तो, या हुआ भी होगा तो मुझे जानकारी नहीं है, वही मैं एसिम्टोमेटिक हो सकता हूँ। तो खैर, ए ब्लड ग्रुप वाले जो हैं वो सबसे ज़्यादा खतरे में हैं आपको coronavirus से। दोस्तों, दुनिया में बीस परसेंट लोग ऐसे हैं जिनमें coronavirus जो है वो हो तो गया, लेकिन उनको खुद को ही नहीं पता चला कि वो इन्फेक्टेड भी हुए। इसका मतलब यह है कि सातवां फैक्ट ये है कि दुनिया के बीस परसेंट लोग ऐसे लोग जो कोरोना से ग्रसित तो हुए, लेकिन उनको खुद ही नहीं पता चल पाया कि वो कोरोना से ग्रसित हुए भी या इन्फेक्टेड हुए भी हैं। दोस्तों, एक रिसर्च से पता चला है कि coronavirus के जो कॉमन symptom हैं, fever आना, उसके अलावा आपको सांस लेने में तकलीफ़ होना, उसके अलावा जैसे कि मैंने बनाया बताया स्मेल और टेस्ट का चला जाना। इसके बाद जो सबसे कॉमन symptom है, जो कि हमारा आठवां फैक्ट है, उस आठवें फैक्ट में मैं आपको बता दूं कि डाइजेस्टिव symptoms जो भी बहुत लोगों को देखा गया है, इसके तहत आपको भूख न लगना, उसके अलावा लूज मोशन होना या डायरिया का हो जाना, ये भी एक symptom है आपके coronavirus से इन्फेक्टेड होने का। दोस्तों, नौवां फैक्ट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस फैक्ट में मैं आपको बता दूं, यदि आप पहले इन्फेक्टेड हो चुके हैं coronavirus से, तो भी दुनिया के जो तीस परसेंट आबादी है जो ऑलरेडी इन्फेक्टेड हो चुकी है, उनको भी दोबारा से इस बीमारी से इन्फेक्शन होने के पूरे पूरे चांसेस हैं। तो अगर आप पहले भी इन्फेक्टेड हो चुके हैं तो अपना बचाव रख, अपने आप को बचा करके रखिए, अपने आप को सुरक्षित रखिए, क्योंकि आपको भी ये दोबारा हो सकता है। दोस्तों, दसवां फैक्ट है जो कि बहुत ही कॉमन फैक्ट है, आपने सुना भी होगा कि इस वायरस को रोकने का कोई तरीका नहीं है, अभी तक कोई दवा नहीं बनी है, अभी तक कोई ट्रीटमेंट नहीं बनाया है, सिर्फ symptom के बेस पर इसको रोकने का प्रयास किया जाता है। और इसको रोकने का सबसे जो कारगर तरीका है वो तरीका सिर्फ और सिर्फ vaccination है, जिसको लेकर के पूरी दुनिया और हमारे देश में भी कई कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं। तो जब संभव हो आपसे तो कोशिश करिए कि वैक्सीन ले लीजिए, तो आप सुरक्षित हो जाएंगे। आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको काम आएगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों में ये शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नमस्कार।